बसी साब स्वागत है सूप्रभात हर्याली चाहिए बाजार में अच्छी मजबूति के साथ कारोमार होता दिख रहा है ट्रेणिंग रेंज के उपरी सिरे पर पहले आउटलुक और साथ ही आपके अपडेट्स भी तो आपको आफते से कह रहा था बजार आपको मौका दे रहा है ले लो ले लो अब आप वेट करेंगे तो 16200 क्या 16800 पहले आएगा और फेट की मीड बॉंड इल्ड ये सारा जो मैक्रो इवेंट है ये सारा दीरे-दीरे डिसकाउंटेड है पाम ऑइल भाव गट रहे हैं और आप देख रहे हैं चाइना रियोपनिंग आई मैने कभी नहीं देखा के सेल डेड रुपे डिसकाउंट पे ट्रेड करता हुआ तो बता रहे हैं कितनी पैसिमिजम और शॉटिंग कितनी ज्यादा मार्केट में एविडेंट थी अपडेट देजू आपको कैंफिंग चार स बने रहे हैं आई-टी विल बीन आउट पर्फॉर्मर फॉम इस वीक ओनवर्ड अब आप कहें तो दो नहीं तीन पिक्स हैं आपके लिए शुरू करू तो बिल्कुल सर्फर्सक्रास हफते की शुराद तीन बैटिन पिक्स के साथ बताएं सब से पहले लीजिए नैशनल अ इंडिश टावर्ड में तो आप देख रहे हैं किस तरह से रोट हो रही है आपके डावर्स की और आपके सब्सक्राइबर आपके लेजिए आपके लिए त्याइस रूपे का स्टॉप लो से 36 रुपे का टार्गेट मुझे इंडस टावर में दिखता है और तीसरा है PFC पावर फाइनेंस आना वरी स्ट्वीट स्पेट अर्ड़ी इस आरीची ने बोनस दे दिया एक सो सारे साथ में ली जिये पावर फाइनस टावर के लिए वहीं PFC खरीदे एक सो चार के स्टाप लोज के साथ और 112 के टार्गेट के लिए 108,109 के आसपास यहां करनी है आपको खरीदारी अब आज चोटे चोटे दिख रहे हैं आपके तीनों स्टों के कोई खास वजे सर अनि जी थोड़ा ट्रेडिंग बने ना क्योंके दाइसो पॉइंट की रेली आ गई पंद्रा आट सोपे मेरे बहुत कमफट था सोला दोसों पे मुझे लगता प्रॉफिक बुकिंग भी आ सकती है तो थोड़े कम में भी ट्रेडर को कवाना है घर लेके जाना पैसा बात है तो चोटे जोड़ी टार्गेट से ले सिंगल्स लेते रहें डेबल्स लेते रहें पर बॉल में सिक्स मानने जाएंगे तो फिर कैच आउट होने के चांस पूरे पूरे हैं बाउंडरी पर तो बस इंसाब करें कि ट्रेडिंग करते रहें और उसमें आप पूरी तरह से एक्शन रहें